Hi everyone, welcome to Sarkaari Hut once again. तो इस वीडियो में मैं आप सभी के साथ एक इंपॉर्टेंट अपडेट शेयर करने वाला हूं जो कि आईपीयू की bsc nursing counselling process से रिलेटेड रहने वाला है। तो आईपीयू यानी कि इंद्रप्रस्थ इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी जो कि आपका दिल्ली में है, जिसको हम ggsipu के नाम से भी जानते हैं, गुरु गोविंद सिंह इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी। तो जिसका भी इसने रजिस्ट्रेशन करा था, मतलब इसके लिए रजिस्ट्रेशन करा था bsc nursing कोर्स के लिए, या फिर अगर आपने bsc nursing का सीईटी एग्जाम दिया था कोड 115 वाला, तो आप यहाँ पर चॉइस फिलिंग कर सकते हो आज दोपहर दो बजे, बारह बजे तक, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो नोटिफिकेशन है ये थर्टीएथ ऑफ अगस्त को रिलीज हो गया था एंड इसके अकॉर्डिंग यहाँ पर आप देख सकते हो जो चॉइस फिलिंग का प्रोसेस है वो थर्टी फर्स्ट अगस्त ग्यारह बजे से सुबह जो है शुरू हो गया था एंड दो सितंबर यानी कि आज जो है दोपहर के बारह बजे तक इसकी डेडलाइन है। तो जिसने भी अपना चॉइस फिलिंग का प्रोसेस नहीं किया है वो जो है कैंडिडेट जल्दी से जल्दी अपना चॉइस फिलिंग का प्रोसेस कर लें, ठीक है। और यहाँ पर एक और चीज मैं आपको बताना चाहूंगा कि देखो इसमें जो है आपके टोटल सिक्स कॉलेजेस आएंगे चॉइस फिलिंग में एंड जब आप चॉइस फिलिंग करोगे तो आप सिर्फ सेव कर पाओगे, लॉक करने का ऑप्शन नहीं आएगा, ठीक है। तो इसलिए उस चीज के लिए टेंशन मत लेना कि भाई ये लॉक क्यों नहीं हो रहा, क्योंकि कोई ऑप्शन वहां पर है नहीं। तो जब बारह बजे की डेडलाइन यहाँ पर खत्म हो जाएगी तो उसके बाद चॉइसेस जो है ऑटोमेटिकली यहाँ पर लॉक हो जाएंगी, ठीक है। तो उसके लिए आपको वरी बिल्कुल भी नहीं करना है। एंड दूसरी इंपॉर्टेंट चीज ये है कि यहाँ पर देखो सिर्फ एक ऐसा कॉलेज है जिसकी फीस कम है, ठीक है, जिसका नाम है पन्ना दाई कॉलेज। तो पन्ना दाई कॉलेज जो है उसकी फीस लगभग चालीस हजार रुपए है, यानी कि फोर्टी थाउजेंड पर ईयर। एंड ये सिर्फ मैंने आपको एकेडमिक फीस बताई है, इसके अलावा जो हॉस्टल और मेस चार्जेस हैं वो सब अलग हैं, ठीक है। तो सिर्फ मैं आपको एकेडमिक फीस बता, बता रहा हूँ जो कि सबसे कम सिर्फ एक ही कॉलेज में जिसका नाम पन्ना दाई कॉलेज है। एंड बाकी जो भी कॉलेजेस हैं, ठीक है, चाहे आपका सेंट स्टीफन्स हो, चाहे आपका शकुंतला देवी कॉलेज हो, या फिर बाकी जो आपके तीन चार और कॉलेजेस हैं, वहां पे जो फीस स्ट्रक्चर है नाइन्टी थाउजेंड से वन लाख थर्टी थाउजेंड के बीच में। एंड सबसे ज्यादा जो फीस स्ट्रक्चर है वो सेंट स्टीफन्स कॉलेज में ही है। सेंट स्टीफन्स कॉलेज का जो फीस स्ट्रक्चर है वन लाख थर्टी थाउजेंड के आसपास है। एंड ये जो मैंने आपको फीस स्ट्रक्चर बताया ये without hostel and mess charges हैं, ठीक है। तो सेंट स्टीफन्स की फीस सबसे ज्यादा है एक लाख तीस हजार के आसपास एक साल की। एंड बाकी जो कॉलेजेस हैं उनकी नाइन्टी थाउजेंड, किसी की वन लाख, किसी की वन लाख टेन थाउजेंड, इस तरीके से फीस है। तो वही कॉलेजेस सिर्फ वही फिल करना जो आपको सच में चाहिए, जो कॉलेज आपको नहीं चाहिए या फिर आप उसमें एडमिशन नहीं ले सकते क्योंकि फीस उसकी काफी ज्यादा है, तो उनको चॉइस फिलिंग में आप बिल्कुल भी ऐड ना करें, ठीक है। क्योंकि फिर उससे होगा ये कि आपको चॉइस कॉलेज मिल जाएगा, फिर आप रिपोर्टिंग करने नहीं जाओगे, फिर आप सेकेंड राउंड में भी पार्टिसिपेट नहीं कर पाओगे, ठीक है ना। तो इस चीज का बहुत अच्छे से ध्यान रखना। और उसके बाद देखो यहाँ पर क्या है, आपका जो रिजल्ट है वो आज ही आ जाएगा, शाम तक आ जाएगा आज, ठीक है। तो आज दो बजे के बाद उन्होंने लिखा है सेकेंड ऑफ सितंबर को। और जब रिजल्ट आ जाएगा, मान लो आपको जो सीट मिलती है उसको आपने कंफर्म करना है, उसको आपने जो है रिजर्व करके रख लेना है। तो चार तारीख तक जो है रात के ग्यारह बजे से पहले पहले आपको सिक्सटी थाउजेंड का पेमेंट जो है ऑनलाइन यहाँ पर पे करना होगा, कार्ड या मतलब कार्ड के थ्रू, नेट बैंकिंग के थ्रू आप कर सकते हो, ठीक है।
और उसके बाद जो है फिर आपके पास ऑप्शन आ जाएगा कि आप अपनी सीट को फ्लोट करना चाहते हो या फ्रीज करना चाहते हो। अब फ्रीज का मतलब ये होता है कि भाई जो सीट आपको मिली आप उससे 100% सेटिस्फाइड हो and further round of counselling में पार्टिसिपेट नहीं करोगे। और फ्लोट का मतलब ये होता है कि भाई सीट तो मिल गई है, आपने ये वाली रख ली सीट, लेकिन आप सेकंड राउंड में भी अपनी सीट को अपग्रेड करवाना चाहते हो और अपग्रेड नहीं होगी तो फिर वही वाली रहेगी जो आपके पास है। तो ये जो ऑप्शन है ये भी आपके पास आ जाएगा जैसे आप पेमेंट करोगे, ठीक है। और उसके बाद जो है फिर आपका अलॉटमेंट लेटर भी जनरेट हो जाएगा जैसे आप फ्री या सॉरी फ्रीज या फ्लोट का ऑप्शन चूज करोगे, ठीक है, तो वैसे ही आपके पास अलॉटमेंट लेटर आ जाएगा। और अलॉटमेंट लेटर जो है फिर आपको रिपोर्टिंग करनी होगी 4 तारीख से 5 तारीख के बीच में, यानी कि 4 तारीख को भी रिपोर्टिंग कर सकते हो 11 से 4 के बीच में, और 5 तारीख को भी कर सकते हो 11 बजे से लेकर शाम के 4 बजे तक उसी इंस्टीट्यूट में जहां पर आपको एडमिशन दिया गया है। और बाकी सारे जितने भी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स होंगे वो आपको लेके जाने होंगे, ठीक है। और इसके बाद है कि मान लो आपने फीस वगैरह जमा कर दी, उसके बाद फिर अगर आप अपना एडमिशन कैंसिल करवाना चाहते हो तो आप जो है फिर 5 सितंबर तक अपना एडमिशन कैंसिल करवा भी सकते हो। और बाकी सेकंड काउंसलिंग जो है वो सिक्स्थ ऑफ सितंबर से आपकी स्टार्ट हो जाएगी। तो बाकी कुछ इंस्ट्रक्शंस लिखे हैं, ये एक बार पढ़ लेना, ये पीडीएफ आपको वेबसाइट पर मिल जाएगी, ठीक है। तो अब इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। I hope सारी इन्फॉर्मेशन आपको क्लियर है। एंड जिसने चॉइस फिलिंग नहीं करी जल्दी से जल्दी अपनी चॉइस फिलिंग कर ले और बाकी चैनल को जो है सब्सक्राइब कर ले। Okay, so thank you and have a nice day.